हेलो गाइस, chess 2.0 में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखते हैं Nimzo-Indian Defense को, जो कि हमारा क्वीन गैम्बिट के खिलाफ खेला जाता है। यहाँ पे नाइट एफ सिक्स आता है डी फोर के जवाब में, उसके बाद सी फोर जो मेन लाइन है क्वीन गैम्बिट की, उसके बाद यहाँ पे ई सिक्स चला जाता है। सिंपली पर्पज इस बिशप को यहाँ पे बी फोर पे लाने का, क्योंकि नाइट सी थ्री आता है तो इसको बी फोर पे लाया जाता है ताकि इस नाइट को हम पिन कर सकें। पिन क्यों करें? क्योंकि नाइट जो डिफेंड कर रहा है वो ई फोर स्क्वायर को कर रहा है। फ्यूचर में अगर वाइट ई फोर स्क्वायर चल लेता है तो सिंपली उस पॉन को हम कैप्चर कर लेंगे, ये इसको रिकैप्चर नहीं कर पाएगा क्योंकि ये पिन है। फर्दर अगर नाइट एफ थ्री आता है तो उसके बाद हम इस नाइट को ले लेंगे और ये पॉन से अगर इसको लेता है तो हमको सिंपली यहाँ पे चेक मिल रहा है और इस रुक पे भी फॉर्क लग रहा है, तो ये पॉसिबिलिटी यहाँ पे हो सकती है। सेकंड जो पॉसिबिलिटी है, आम, यहाँ पे ई थ्री चला तो उसके बाद हम इस सिंपली इस नाइट को ले लेंगे ताकि जो ये पॉन है वो डबल हो जाए यहाँ पे और इसको बाद में हम टारगेट कर सकें और इन पॉन को हम विन कर सकें। तो ये दो पॉइंट यहाँ पे हम देख सकते हैं Nimzo-Indian Defense में। तो अब हम देखते हैं मास्टर गेम को कि जहाँ पे ये Nimzo-Indian Defense खेला गया है। तो सिंपली अगर यहाँ पे डी फोर आएगा, उसके बाद knight F six, C four, E six, knight C three और उसके बाद बिशप बी फोर। तो ये मेन लाइन है Nimzo-Indian Defense की। उसके बाद क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है वाइट के पास? तो वाइट की सबसे पहली पॉसिबिलिटी है ई थ्री खेलने की, क्योंकि उसके बाद ये बिशप को यहाँ पे डी थ्री पे वो प्लेस कर सकता है, क्योंकि फ्यूचर में जो ये ई फोर स्क्वायर है उसको वो डिफेंड कर सके। तो ई थ्री का पर्पज़ सिंपली यही होता है। उसके बाद यहाँ पे क्वीन सी टू आ सकता है, सिंपली क्वीन को लाके ई फोर स्क्वायर पे, जो ये मेन स्क्वायर है ई फोर का, उसको डिफेंड करने के लिए हम क्वीन को ला सकते हैं। तो दो जो मूव हैं वो ई फोर स्क्वायर के लिए हैं। उसके बाद एफ थ्री है, सिंपली पॉन से भी हम इस ई फोर स्क्वायर को सपोर्ट कर सकते हैं। फिर नाइट एफ थ्री जो अलग ही मूव है, आई थिंक वो सिंपली डेवलपमेंट का पर्पज़ है। उसके बाद आता है बिशप जी फाइव, ये भी एक अच्छी मूव है क्योंकि इसके बाद हम पिन कर रहे हैं, आप मतलब पार्सली पिन कर रहे हैं इसको, क्वीन को, क्वीन सॉरी इस, इस आ, जो भी ई फोर स्क्वायर पे जाने वाला हमारा नाइट है उसको हम पिन कर सकते हैं। ये भी सब कुछ ई फोर स्क्वायर के ऊपर ही चल रहा है अभी। उसके बाद आता है जी थ्री, पॉसिबली ये ये बिशप को लाके यहाँ पे ई फोर स्क्वायर को सपोर्ट कर सकें। um, और जिसको हम कैटलान भी कहते हैं। जी थ्री हो गया, उसके बाद ए थ्री सिंपली इस बिशप पे अटैक कर रहे हैं, जो कि मेन लाइन हो जाएगी हमारे फिर से। तो ये ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। सपोज़ यहाँ पे हम ई थ्री चलते हैं, उसके बाद जो पॉसिबिलिटी है वो कैसल कर सकता है यहाँ पे ब्लैक, और उसके बाद सी फाइव खेल सकता है, सेंटर पे ब्रेक कर सकता है, बी सिक्स खेल सकता है, डी फाइव खेल सकता है ब्लैक, और नाइट सी सिक्स खेल सकता है। डेवलपमेंट ओके, फिर इसके या फिर simply bishop take C three हो जाएगा और यहाँ पे नाइट ई फोर आ जाएगा, जो कि एक पॉसिबल लाइन है। तो सपोज जो कि बहुत कम लोगों ने खेली है, यहाँ पे अगर हम कैसल करें सिंपल जो टॉप पे है, उसके बाद यहाँ पे आता है बिशप डी थ्री, जो कि मेन लाइन है उसकी जो भी Nimzo-Indian Defense के अगेंस्ट। तो उसके बाद यहाँ पे आता है डी फाइव, सेंटर पे अटैक, बेसिकली स्पॉन पे अटैक हो रहा है। ठीक है, फिर नाइट एफ थ्री आता है डेवलपमेंट, और उसके बाद आता है सी फाइव, जो कि शायद आपको भी कई गेमों में देखने को मिला होगा जब आप क्वीन गैम्बिट खेलते हो। फिर यहाँ पे कैसल करता है, नाइट सी सिक्स आता है, फिर आता है ए थ्री। तो यहाँ पे कैप्चर करना होगा और उसके बाद बिशप टेक्स सी थ्री और उसके बाद बी टेक्स सी थ्री। तो ये वाली जो लाइंस हैं ये आपको देखने को मिलेगी और ये मास्टर में भी खेला गया है काफ़ी बार, पॉसिबल है ये आपको भी देखने को मिला होगा। तो ये नाइन मूव यहाँ तक, उसके बाद क्वीन सी सेवन आ जाएगा और यहाँ पे सी टेक्स डी फाइव हो जाएगा। तो टेन मूव मूव तक आपको ये विजिबिलिटी दिखने को मिल सकती है। अब देखते हैं थोड़ा बहुत एनालिसिस वाला पार्ट, जहाँ पे D four, knight F six, C four, E six, knight C three, उसके बाद बिशप बी फोर। तो उसके बाद हमारे पास क्या क्या पॉसिबिलिटी हैं। यहाँ पे जो हमने लाइन देखी थी ई थ्री की पॉसिबिलिटी है, और यहाँ पे जो दूसरी लाइन है क्वीन सी टू, उसको हम देख लेते हैं। क्वीन सी टू के बाद यहाँ पे हम यहाँ पे हम कैसल कर सकते हैं, सी फाइव खेल सकते हैं, डी फाइव खेल सकते हैं, नाइट सी सिक्स खेल सकते हैं। तो सपोज़ हमको क्या करना चाहिए यहाँ पे? सी फाइव पॉसिबिलिटी कैसी रहेगी या फिर कैसल? सबसे पहले सेव कर दो अपने राजा को, ये पॉसिबल चॉइस हो सकती है। बट फ्यूचर में यहाँ पे क्वीन आँख गड़ा के बैठी हुई है, तो क्या ये डेंजर हो सकता है हमारे लिए? या फिर हम कुछ डेवलप करें और आ, जो क्वीन साइड है उस तरफ कैसल कर सकें, क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है? यहाँ पे बिशप पे कभी भी अटैक हो सकता है, तो क्या हम सीधा इस नाइट से नाइट को कैप्चर कर लें? बट अब ये पॉन डबल नहीं हो पाएंगे क्योंकि यहाँ पे क्वीन जो है उस वो कैप्चर कर लेगी, तो ये पॉन डबल भी नहीं हो पाएंगे यहाँ पे, तो इसका कैप्चर करना उतना फ़ायदेमंद भी नहीं है। हम्म तो मुझको यहाँ पे कैसलिंग सही लग रहा है इस पॉइंट पे। एक बार कैसल कर दो, ठीक है। उसके बाद तुरंत यहाँ पे बिशप पे अटैक होगा। मान लेते हैं बिशप पे अटैक हुआ, हमने कैप्चर नहीं किया, हमने बिशप को पीछे लाए और उसके बाद फिर से बिशप पे अटैक हुआ, फिर हमने बिशप को बचाया और उसके बाद फिर पुश हुआ ये और हमारा बिशप गया, ट्रैप हो गया। तो इसलिए इस पॉइंट पे या तो हम यहाँ लाएं या फिर हम कैप्चर करें, क्योंकि अगर यहाँ पे भी लाएंगे तो उसके बाद फिर से ये पॉन पुश होगा और फिर हमको मूव करना, हमारा टेम्पो ख़राब हो जाएगा। तो पॉसिबिलिटी हमको कैप्चर करना ही पड़ेगा, तो हम कैप्चर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्वीन से कैप्चर होगा और हमको हम यहाँ पे बी सिक्स चल सकते हैं, डी सिक्स चल सकते हैं, डी फाइव चल सकते हैं। ऑल राइट, तो हम्म, मान लेते हैं हमने चला डी फाइव, तो ये कैप्चर कर सकता है। अभी कैप्चर वाला देखते हैं समझने के लिए कि कैप्चर कर दिया हमने, नाइट से कैप्चर किया। उसके बाद ये नाइट को डेवलप नहीं करेगा क्योंकि इसकी क्वीन हैंगिंग है, तो वो क्या कर सकता है, क्योंकि क्वीन को हटाना पड़ेगा उसको, तो उसको कैप्चर नहीं करेगा। यहाँ पे कैप्चर करना उतना अच्छा नहीं है, तो इसके बदले वो क्या कर सकता है यहाँ पे knight F three, bishop G five एक पॉसिबिलिटी है क्योंकि इसको पिन कर सकता है और अपने बिशप को भी डेवलप कर सकता है। तो ये देखने को मिल सकता है हमको कई गेमों में। उसके बाद उसके बाद ये सारे अभी तक अनडेवलप हैं और यहाँ पे भी अनडेवलप हैं, तो डेवलपमेंट में तो यहाँ पे वाइट थोड़ा सा अच्छा है और क्योंकि इसके पॉन भी काफ़ी आगे एडवांस है, बट सॉलिड तो ब्लैक भी है। आ, यहाँ पे डी टेक्स सी फोर अच्छा रहेगा। Okay, C five H six bishop B D seven. हम्म, इसकी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? बिशप बी डी सेवन और उसके बाद हम इस पॉन को पुश करेंगे, लेकिन ये क्वीन यहाँ पे देख रही है इसको, तो इसका कुछ फ़ायदा भी नहीं होगा। हम्म, ऑल राइट, आई थिंक ये पॉसिबिलिटी हो सकती है इसमें। यहाँ इस पॉइंट तक क्वीन अगर यहाँ पे आती है तो काफ़ी कुछ वाइट के पास काफ़ी कुछ है, बट उसे फास्ट अपने डेवलप करना पड़ेगा वाइट को। अगर ये क्वीन ना चल के यहाँ पे कुछ और चलें, हम एफ थ्री चलें या नाइट एफ थ्री चलें, नाइट एफ थ्री ट्राई करते हैं। उसके बाद यहाँ पे बी सिक्स आ सकता है, सी फाइव आ सकता है, castle D five, first move is B six. तो बी सिक्स तुरंत बी सिक्स क्यों चला सबने? इस बिशप को लाना चाहते हैं सारे नाइट के बाद आने पे। ओके, इस जो ई फोर स्क्वायर एक और आई थिंक अटैकर इसमें ऐड करना चाहते हैं। ऑल राइट, तो बी सिक्स का पर्पस काफ़ी समझ में आ रहा है, यहाँ पे रिलेट कर पा रहे हैं इस मूव को। तो उसके बाद क्या हो सकता है, यहाँ पे इस नाइट को पिन किया जा सकता है, ई थ्री आ सकता है और क्वीन बी थ्री आता है, क्योंकि ये वाला मूव, ऑल राइट, ये वाला मूव हो सकता है। इस बिशप पे अटैक कर सकते हैं क्योंकि ये अच्छा लग रहा है मुझे, इसलिए मैं चल रहा हूँ। आ, उसके बाद यहाँ पे सी फाइव आ सकता है, ओके, ए फाइव आ सकता है और बिशप को सारे सपोर्ट कर रहे हैं ये सारी move, C five, A five और क्वीन ई सेवन, और यहाँ पे bishop take C three check, bishop back, back जा सकता है इस समय, बट फ्यूचर में थोड़ा रिस्की हो सकता है बिशप बैक जाना, पर ठीक है। ए फाइव नाइट से डिफेंड कर सकते हैं। तो डिफेंड करने के कार्य काफ़ी सारे तरीके हैं, तो कौन सा सही वाला है वो समझ में नहीं आ रहा इसमें। अगर नाइट को मेरे को डेवलप करना है बट उसके बाद फ्यूचर में ये पुश होगा, मेरे को ये लेना होगा, तो मेरे बिशप पे ख़तरा हो सकता है। पर ये नाइट यहाँ पे है, हम्म अगर मैं यहाँ चलता हूँ, कोई नाइट ई सिक्स नहीं चला किसी ने। सी सिक्स सबसे रेयर मूव है, वो भी एक मूव। ओह वाह, तो किसी ने नाइट सी सिक्स चला, ठीक है। फिर इसके बाद आया बिशप पे अटैक और यहाँ पे आ ये वाला अच्छा पॉइंट था। उसके बाद ये चलेगा और इस बिशप पे अटैक करने के लिए यहाँ से हम सेंटर पे चलेंगे, तो ये नाइट इसको कैप्चर नहीं कर पाएगा इस पॉन को, तो ये बिशप जाने के पूरे आसार लग रहे हैं मुझे। हम्म तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है इसमें। तो आप भी अब एनालाइज कर सकते हो अपने गेम को इसमें जब आप खेलते हो तो आप भी देख सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक कर सकते हो, और अगर आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियो और चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको कोई बात करनी है तो कमेंट में आप शेयर कर सकते हो। Thank you.